जय हिंद। देखिए इस टाइप के जितने भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं सारे क्वेश्चन के आंसर आप विदाउट पेन के बताएंगे, चाहे इस टाइप का हो, चाहे आपकी अनुपात वाले हो, किसी भी टाइप के इस टाइप का क्वेश्चन हो, सारे क्वेश्चन का आंसर आप विदाउट पेन के बताएंगे। बस आप मेरी बातों को एक से डेढ़ मिनट ध्यान से सुनिएगा। अब देखिए, चलिए मैं आपको एग्जाम्पल समझाता हूं। आइए सभी लोग आ जाएंगे भाई। अब देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल समझाता हूं, आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब देखिए जैसे मान लो ये क्या कहते हैं आपके पास, इन मान लिया कि आपके पास ये डेढ़ सौ केले हैं, ठीक है। नंबर पे गिनती मत गिनिएगा, बस आप इसको मान लीजिए कि आपके पास ये डेढ़ सौ केले हैं, ठीक है। और इन डेढ़ सौ केलों को आपको तीन लोगों में बांटना है। कितने लोगों में बांटना है? तीन लोगों में बराबर बराबर बांटना है। तो मैं कहूंगा कि एक लोगों को कितने केले मिलेंगे, तो आप कहेंगे कि एक सौ पचास केले तीन लोगों में बांटना है, तो एक आदमी को कितने केले मिलेंगे, तो आप डेढ़ सौ में तीन का भाग दे देंगे, यानी कि एक आदमी को कितने केले मिलेंगे, पचास केले मिलेंगे। और ये जो आपका पचास आया ना, यानी पहले आदमी को पचास मिलेंगे, दूसरे को ही पचास मिलेंगे, तीसरे को ही पचास, यानी कि तीनों को बराबर बराबर पचास पचास केले मिलेंगे। तो जैसे ही आपने तीन लोगों को बराबर बराबर कोई चीज बांट दिया ना, तो यही आपका औसत का मतलब होता है। औसत का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज को बराबर बराबर भागों में बांटना। तो एक औसत का नया मतलब आपको पता चल गया कि किसी भी चीज को बराबर बराबर भागों में यदि बांट दिया जाता है तो वही आपका औसत हो जाता है। तो आप चाहे इसको औसत भी बोल सकते हैं या आप इसको बोल सकते हैं कि बराबर बराबर भागों में बांट दिया, तो ठीक दोनों का मतलब एक ही है। तो ये पहली चीज समझ गए कि औसत का अब आज के बाद आपको यही मतलब समझ के रखना है कि औसत का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को बराबर बराबर भागों में बांटना। अब यहां तक तो ये हो गई पहली बात। अब दूसरी बात पे चलते हैं। अब देखिए ये आपका एक चौथा व्यक्ति आता है। कौन सा व्यक्ति? ये आपका चौथा व्यक्ति आता है। और ये जो चौथा व्यक्ति आता है और इन तीन व्यक्तियों के साथ शामिल होना चाहता है, ठीक है। और ये जो चौथा व्यक्ति है ना, इस चौथे व्यक्ति के पास सत्तर केले हैं। कितने केले हैं? सत्तर केले हैं। अब ये इनके साथ शामिल होना चाहता है। तो भाई जब ये इनके साथ शामिल होना चाहता है तो इन्होंने इसको साफ साफ बोल दिया कि देखो भाई हमारे पास सभी के पास बराबर बराबर चीजें हैं, पचास पचास केले हैं, तो यदि तुम्हें भी सब में बराबर बराबर डिवाइड करना हो तो हम तुम्हें शामिल करेंगे, अदरवाइज नहीं शामिल करेंगे। तो इसने कहा ठीक है भाई हमें शामिल होना है। तो अब क्या हुआ, इसके पास सत्तर केले थे जबकि इनके पास कितने थे, पचास पचास। तो इसने क्या किया, पहले इन इसने पचास केले अपने अलग कर लिए, पचास केले इसने अपने अलग कर लिए। तो अब देखिए इसके पास भी पचास हो गए और इन तीन के पास तो पहले से पचास पचास थे, लेकिन इसके पास अभी कितने ज्यादा केले बचे, ये इसके पास 20 केले बचे और ये जो इसके पास 20 केले बचे ना, तो अब इन 20 को हम लोग फिर से इन चारों में बराबर बराबर बांट देंगे। तो जब 20 किलो को चार बराबर बराबर लोगों में बांटना है तो एक को कितने केले और मिल जाएंगे, 5 केले और मिल जाएंगे। यानी कि जो इनको पहले 50-50 केले मिल रहे थे, इस नए व्यक्ति के आने से इनके 5-5 केलों की संख्या बढ़ गई। यानी कि अब एक व्यक्ति को कितने केले मिलने लगे, 5 केले मिल, सॉरी 55 केले मिलने लगे। तो आपसे ये इस तरह क्वेश्चन नहीं पूछेगा। आप देखिए आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा। अब यदि मान लो आपको ये 70 केला ना दिया होता, ये जो चौथा व्यक्ति शामिल हो रहा है, आपको इसको ना पता होता कि इसके पास कितने केले हैं, सिर्फ वो इतनी सी बात बोल देता कि जब चौथा व्यक्ति आ जाता है तो प्रत्येक व्यक्ति को 5 केले ज्यादा मिलने लगते हैं। तो आप ये कैसे बताएंगे कि उसने कितने ज्यादा केले लेके शामिल हुआ होगा? तो इसका बिल्कुल सिंपल सा आंसर है, एक व्यक्ति को कितने केले ज्यादा मिलने लगे, 5 केले ज्यादा मिलने लगे। ये थे कितने, 4, यानी कि ये चारों को कितने केले मिले होंगे, 20 केले। यानी कि ये जो चौथा व्यक्ति है 20 केले लेकर के ज्यादा आया होगा, तभी तो एक व्यक्ति को 5 केले ज्यादा मिलने लगे। यानी कि ये 20 ज्यादा लेकर के आया और साथ में इनको 50 तो मिल ही रहे थे, यानी कि चौथा व्यक्ति कितने केले लेकर के आया होगा, तो वो 70 केले लेकर के आया होगा। आप इसको ऐसे बता सकते हैं। बस इतना सही कॉन्सेप्ट यदि आप क्वेश्चन में लगाएंगे आपके सारे क्वेश्चन विदाउट पेन के आएंगे। अब देखिए, चलिए अब आपको मैं क्वेश्चन पर ले चलता हूं। ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, अब आराम से पढ़िए। <clears throat> देखिए, 5 छात्रों के एक समूह में एक परीक्षा दी, एक परीक्षा दी, एक और छात्र बाद में परीक्षा देने के बाद समूह में शामिल हो गया, एक छठवां व्यक्ति शामिल हो गया। उसके अंकों को शामिल करने से समूह के औसत अंकों में 2 की वृद्धि हो गई। कितने की वृद्धि हुई? 2 की वृद्धि हुई, ठीक है। तो उसे शामिल किए बिना औसत अंकों से इस छात्र ने कितने अधिक अंक प्राप्त किए, ये आपको बताना है। तो बताओ भाई, इसके आने से एक छात्र को 2 अंक ज्यादा मिलने लगे, अब ये हो कितने लोग गए, 5 लोग पहले से थे, छठवां ये आ गया, यानी कि एक लोगों को 2 अंक ज्यादा मिलने लगे तो 6 लोगों को कितने अंक मिले होंगे, 12 अंक मिले होंगे। मतलब कि ये आपका 12 अंक ज्यादा लेकर के आया होगा। सीधा सीधा आपका सी पार्ट आंसर हो गया, कोई पेन का यूज नहीं करना। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब देखिए यहां पर पढ़िए, 19 छात्र हैं, एक बाद में एक छात्र और शामिल हो गया, उसके शामिल होने से 1.5 अंक की वृद्धि हो गई। तो शामिल किए बिना औसत अंकों से इस छात्र ने कितने अंक प्राप्त किए आपको बताना है। अब देखिए 1.5 की वृद्धि हुई, पहले से ये लोग 19 लोग थे और ये एक बीसवां छात्र और शामिल हो गया, तो सभी को एक दशमलव पांच पांच ज्यादा मिलने लगे। यदि एक को एक दशमलव पांच नंबर ज्यादा मिल रहे हैं तो 20 लोगों को कितने नंबर मिले होंगे? तो आप कहेंगे सर जी 30 नंबर मिले होंगे। यानी कि ये जो बीसवां आदमी है 30 नंबर ज्यादा लेकर के आया होगा, यही आपका बी पार्ट आंसर हो गया। कोई पेन का यूज नहीं करना, डायरेक्ट आपका आंसर आएगा। अब देखिए, चलिए ये रेशियो वाले क्वेश्चन में चलते हैं। अब देखिए रेशियो वाले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया है कि औसत का मतलब क्या होता है। अभी अभी मैंने आपको जस्ट बताया था कि औसत का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को बराबर बराबर भागों में बांटना, बराबर बराबर भागों में बांटना। अब देखिए इसका भी आंसर आप बिना पेन के बता देंगे। देखिएगा अभी आपको सिर्फ इससे मतलब रखना है। देखिए लड़के और लड़कियों का अनुपात दिया है, यहां पर मैं आपको समझाने के लिए लिख देता हूं। गर्ल्स अनुपात बॉयज का अनुपात दिया है सात अनुपात तीन। ये आपको कुछ लिखना नहीं है, ठीक है। तो आपको सिर्फ इतना सामान लेना है कि लड़कों की संख्या सात है, लड़कियों की संख्या तीन है। इतनी बात तो सभी क्लियर हो गई। अब देखिए जो लड़कों को कितने अंक मिल रहे हैं, पैंसठ मिल रहे हैं, लड़कियों को कितने मिल रहे हैं, बहत्तर मिल रहे हैं। लेकिन आप स्टार्टिंग में ये मान लो कि सभी को ये जो छोटा वाला नंबर दिया होता है आप इसको मानेंगे तो आपके क्वेश्चन ज्यादा आसानी से आएंगे। आप पैंसठ के अलावा पैंसठ और सत्तर के बीच का कोई भी नंबर मान सकते हैं, जैसे आप सत्तर भी मान सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप जब पैंसठ मानेंगे तो आपकी थोड़ी सी कैलकुलेशन और कम हो जाएगी। कैसे देखते हैं, आपने मान लिया कि सभी को पैंसठ पैंसठ नंबर मिल रहे हैं, यानी कि सभी को बराबर बराबर हमने पैंसठ पैंसठ नंबर दे दिया। अब यहां पर लड़कों को तो पहले से पैंसठ मिल रहे हैं तो इनसे तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने इनको सबको बराबर पैंसठ पैंसठ ही दिया है। लेकिन लड़कियों को बहत्तर मिल रहे हैं और जबकि हमें देना कितना है लड़कियों को, पैंसठ देना है। तो भाई एक लड़की को कितने ज्यादा मिल रहे हैं, तो बहत्तर में पैंसठ घटाएंगे, यानी कि एक लड़की को सात नंबर ज्यादा मिल रहे हैं। और ये लड़कियां हैं कितनी, तीन, तो एक लड़की को यदि सात नंबर ज्यादा मिल रहे हैं तो तीन लड़कियों को कितने ज्यादा नंबर मिले होंगे, इक्कीस नंबर तीन लड़कियों को ज्यादा मिले होंगे। अब ये जो इक्कीस ज्यादा आया ना, इसको तुम्हें सभी को लड़के और लड़कियों में बराबर बराबर बांट देना है। तो लड़के हैं आपके सात, लड़कियां हैं आपकी तीन, यानी कि सात और तीन दस लोग हैं। तो इस इक्कीस को आपको दस लोगों में बराबर बराबर बांटना है, तो एक को कितना मिल जाएगा, दो दशमलव एक और मिल जाएगा। पहले इनको पैंसठ पैंसठ मिल रहा था, अब दो दशमलव एक और मिल जाएगा, यानी कितना मिल जाएगा, सड़सठ दशमलव एक मिलेगा। सीधा सीधा आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, ए पार्ट। आपको ये कुछ नहीं लिखना था, सिर्फ ये वाली लाइन लिखना था और आपका आंसर आ गया था। क्लियर है? अब देखिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं।
इसका आपको विदाउट पेन के आंसर बताना है विद इन सेकंड में। अब <clears throat> यहां पर देखिए लड़के और लड़कियों का अनुपात चार अनुपात पांच दिया है, क्लियर। अब देखिए यहां पर ये 45 छात्र दिया, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, इसको भूल जाइए। बस यहां पर लड़के और लड़कियों का अनुपात चार अनुपात पांच दिया है, यानी लड़कों की संख्या चार, लड़कियों की संख्या पांच, बस क्वेश्चन खत्म। लड़कों के औसत अंक कितने हैं? पचहत्तर, लड़कियों को कितने मिल रहे हैं? बयासी। आप मान लो कि सभी को ये जो पचहत्तर है सभी को पचहत्तर पचहत्तर मिल रहे हैं, यानी कि लड़कों को भी पचहत्तर देना है, लड़कियों को भी पचहत्तर देना है। लेकिन क्वेश्चन ने बोला है कि लड़कियों को बयासी मिल रहे हैं, तो एक लड़की को कितने ज्यादा नंबर मिल रहे हैं? एक लड़की को सात नंबर ज्यादा मिल रहे हैं, जबकि लड़कियों की संख्या है कितनी? पांच। यदि एक लड़की को सात नंबर ज्यादा मिल रहे हैं तो पांच लड़कियों को कितने ज्यादा मिले होंगे? पैंतीस नंबर ज्यादा मिले होंगे। ये जो पैंतीस नंबर ज्यादा मिले इसको आपको लड़के और लड़कियों में बराबर बराबर बांट देना है। तो लड़के चार लड़कियां पांच, यानी कि नौ लोगों में आप बराबर बराबर पैंतीस को बांट दीजिए। तो इसको हल करेंगे तो ये नौ तिया सत्ताईस और ये आपका नौ आठे बहत्तर और ये आपका नौ आठे बहत्तर, तीन दशमलव आठ आठ, यानी कि आप इसको सीधा तीन दशमलव नौ लिख दो, यानी कि एक को तीन दशमलव नौ ज्यादा मिलेंगे। तो हमने कहा था पचहत्तर पचहत्तर मिल रहे हैं, लेकिन उसमें तीन दशमलव नौ और जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा? पचहत्तर तीन अठहत्तर दशमलव नौ, सीधा सीधा आपका सी पार्ट आंसर आ गया। क्लियर हो रहा है ना? चलिए अगले क्वेश्चन में सिर्फ आपको एक लाइन में आंसर बताना है। अब यहां पर देखिए फिर से वही चीज, लड़कों की संख्या आप तीन मान लो, लड़कियों की संख्या दो मान लो, क्योंकि लड़के और लड़कियों का अनुपात दिया है, यानी कि पहले वाली लड़कों की संख्या हो गई, बाद में लड़कियां हैं तो लड़कियों की संख्या बाद वाली हो गई, यानी कि लड़कियों की संख्या, लड़कों की संख्या दो, लड़कियों की संख्या तीन। अब इसमें कह रहा है लड़कों को कितने मिल रहे हैं? साठ अंक मिल रहे हैं, लड़कों को साठ है और लड़कियों को सत्तर। तो आपको ये जो लड़कों को साठ मिल रहा है छोटा वाला, तो आप मान लो कि सभी को साठ साठ नंबर ही मिल रहे हैं। क्लियर? यानी कि लड़कों को भी साठ नंबर देना है, लड़कियों की भी साठ नंबर देना है। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है लड़कियों को सत्तर नंबर मिल रहे हैं, तो कितने ज्यादा मिल रहे हैं लड़कियों को? एक लड़की को दस नंबर ज्यादा मिल रहे हैं, तो लड़की है कितनी? तीन, तो तीन लड़कियों को कितने ज्यादा मिलेंगे? दस इंटू तीन, यानी कि तीन लड़कियों को तीस नंबर ज्यादा मिले होंगे। और ये जो तीस नंबर ज्यादा मिले ना, तो लड़के और लड़कियों में फिर से बराबर बराबर बांट दो, क्योंकि ये जो ज्यादा लिए हैं इनको हमें बराबर बराबर बांटना होता है। तो लड़के दो लड़कियां तीन, यानी कि पांच लोगों में आपको तीस नंबर बांटना था, तो एक को कितने मिल जाएंगे? छह, यानी कि इनको पहले से साठ नंबर तो मिल ही रहे थे, और ये जो लड़कियों को तीस ज्यादा मिले, इनसे इनको सभी को छह छह और मिल गए, तो कुल कितने एक लड़के को मिल रहे होंगे? छाछठ नंबर मिल रहे होंगे। यही आपका बी पार्ट आंसर हो गया। बस सारे क्वेश्चन का आप आंसर इसी प्रकार से दे सकते थे, ठीक है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया हो और आपको कुछ थोड़ा बहुत सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने यार दोस्त और चाहने वालों के साथ शेयर करिएगा। यदि किसी प्रकार को आपको कोई डाउट हो कमेंट करके बताइएगा, अगली क्लास में आपका वो डाउट क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है। और यदि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.